खरगोन जिले के गोगाओं में एक वेक्ती द्वारा फैस्बूक पर आपती जर्ण टिपनी के जाने के बाद सही गोगाओं का पूरा बाजार बंद हो गया था बारा दिन बाद गोगाओं का बाजार खुलने पर व्यापारियों के चेहरे पर साफ उधासिंता दिखाई दे रही है 12 दिन बाद आज बाजार खुलने से व्यापारी को सुकुन महसुस कर रहे हैं परन्तु उनको चेहरों पर उदासे साब जलक रही है व्यापारीों ने हमरे समधातों को बताए कि मार्च से माई तक व्यापार का सीजन अच्छा रहता है परन्तु कोरोना के चलते लगभग 3 माहा तक बाजार बंद रहे हैं जिसमें सभी का बड़ा नुकसान हुआ है अभी हाल ही में रक्षा बंदन और जर्मास्टिमी का तेवहार था जिससे व्यापारीों को कुछ अच्छे व्यापार की उम्मिद बनी थी परन्तु एक व्यक्ति ने धर्मिक्ता को लेकर फैस्बुक पर आपती जनक टिपणी कर दी जिसको लेकर गोगाओं का पूरा बाजार लगभग 12 दिन तक बंद रहा बाजार तो खुला है परन्तु ग्रह की कमजोर है बरसात के मोसम में रक्षा बंदन और जर्मास्टिमी का ही तेवहार है जिसमें कुछ दिनों तक कारोबार चल जाता है परन्तु मामला संगीन होने के कारण बाजार 12 दिनों तक बंद रहा अब दशरा दिपावली पर ही व्यापार होना है व्यापारियों के पास इंतजार करने के अलावा कोई चारण नहीं है गोगाओं से इकबाल हकिम की रिपोर्ट तक कि व्यापार मिलेगा वो भी पूरा नश्य हो गया अब आगे जाके दो मेने एक मेने फिर इंतजार करना पड़ेगा और व्यापारी लोग सिर्फ रीप सिर्फ परेशान है वाकि दूसरे लोग कोई परेशान नहीं क्या दाम लिखते है आप अपना ये खत्री पात को लेकर के गोगा में थोड़ा सा मन मुठा हो गया था इस वज़े से चे तारिक से बारा दिन के लिए बंद रखा गया था वेपारियों अर्थिक तंगी से जूज रहे थे लॉगडाउन के वज़े से जो बारा दिन तक रक्षा बंदन का तेहार और जन्मा अस्टमी का तेहार भी पूरी तरह से निकल गया है और बारा दिन के बाद वेपारियों ने अपने दुकाने खोली है उसमें वेपार तो अभी पूरी तरह से ठप पड़ा है आसपास के गरामिन सेतर के लोग अभी थोड़ा डर के मारे बजार में नहीं आ रहे है क्या नाम लिखता क्या नाम संकर निहाले गोगावां का बजार भी बारा दिन में खुला है और लागडाउन के बाद जो सीजान आया था मिल सीजन था इसके अंदर वारादिन लगातार बंद रहाँ वह सीजन में कभी नुकसान हुआ अस्टमी का भी सीजन था राकी का सीजन था इसके अंदर सभी वेवारियों का बहुत नुकसान हुआ क्या करन रहा था क्यों बाजार बंदा पाला था रुवार को कुछ गरबड़ी हुई थी इसके मज़े से बंद हुआ जब से पुला ही नहीं हमारे के लिए आप हमारे चेनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूलें कर दो